आप देख रहे हैं News 9 भारत रखे आपको सब से आगे नमस्कार आप देख रहे हैं News 9 भारत मैं हूँ आपके साथ अंजली देश और दुनिया की तमाम एहम खबरों पर आएए डालते हैं एक नज़र आजमगर जीले में एहरवला खाना के माहूल में जरीली सराब कांट के बाद पुलिस के कारवाई गुरुवार को भी जारी रही एक दिन पुर्वो ही हुई पुलिस ने एस्पी के नेतुत में एहरवला के रुपईपूर में मुहम्मद साइद के आरिसान कोठी पर छापा मार कर भारी मात्रा में अपने से सराबुआ कफ सिरप बरामत किया था इसके बाद डियाई जी ने साइद के चारो भरार पुत्रों पर पचास एर का इनाम एक दिन पुरू ही घोसित किया था जबकि एक अन्य पुत्र फाहिम को पहले ही गिरपतार कर उसकी निसान देही पर छापे मारी हुई थी वही नदीम पुत्र साइद मुख आरोपी थे नदीम समय चारों को खोच रही थी पुलीस की गुरुवार्तल के पुर्वांचल एक्सप्रेस्वे पर फुलवर्या के पास मुटभेड हो गई जिसमें नदीम के पैर में गोई लगी है पैर को कश्टडी में लेकर जिला अस्पताल लाया गया है थाना एरवला अंतरगत सरकारी शराब के ठेके से सराब के शेवन से हुई मृत्यू के संबंद में पुलिस द्वारा कल रात्री में एक अवैद शराब फैक्टरी संचालित होते वे पकड़ी गई थी ये फैक्टरी मुहमद नदीम नाम के व्यक्ति के घर से संचालित हो रही थी ये रुपईपुर गाउं का रहने वाला है ये व्यक्ति फरार चल रहा था इसके उपर डियाई जी आजमगर मौते द्वारा पचास जार रुपए का प्रुसकार घोशित किया गया था आद सुबह लगवग पौने पांच बजे सुखिपूर के पास पुलिस के द्वारा इसको घेर कर रोकने का प्रियास किया गया इस दोरान इसके दोरा पुलिस पार्टी पर अवैद असला से फायर किया गया प्रियाब चेताउनी के बावजूद था और किन किन लोगों को सप्लाई की जा रही थी इन सारी चीतों के बारे में भी पूछताच की जा रही है इससे जो लाब अर्जित हो रहा था उससे किस-किस को लाब पहुंच रहा था इसके बारे में भी इससे पूछताच की जा रही है इस पूरे प्रकरण में ये प्माच मुकदमों में वर्तमान में वांचित था जो पांच मुकद में इस घटना के संबंद में थाना हिरोला और फूलपूर में दर्ज किये गए थे तीन लोग और जो पचाहश जार का जिनके उपर इनाम गोशित है वो वरतमान में फरार चल रहे हैं पुलिस की चार्टी में लगातार दविश में उनकी ग्रफतारी के लिए फ्रील्ड में निकले हुई है बहुत जल्दी बाकी लोगों को भी ग्रफतार करते हुए आगे कारवाई की जाएगी ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ न्यूस नाइन भारत पर अब चाहूंगे इजाज़त नमस्कार